हेलो my YouTube family, तो आप थंबनेल देख के समझ ही गए होंगे कि यहाँ पर मैंने आपके साथ खट्टी मीठी चटनी शेयर की है और जिसको मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको दो से तीन महीना इसको स्टोर करना है तो कैसे बनाएंगे और दस पंद्रह दिन के लिए बना रहे हैं तो कैसे बनाएंगे और एक से दो दिन के लिए बना रहे हैं तो कैसे बनाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने ढाई सौ ग्राम जो है इमली ली है और सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस इमली को लगभग दो से तीन बार अच्छे तरीके से साफ़ पानी से धो लेंगे, क्योंकि इस इमली में ना थोड़ा किरकिरापन भी होता है तो वो जो है निकल जाएगा पानी से। अच्छे से मसल कर धो लेंगे। इसके बाद अब देखिए हमने यहाँ पर इसको धो लिया है, तो इसमें जो है ना हम गर्म पानी डाल करके इसको लगभग चार घंटे के लिए हम इसको छोड़ देंगे। चार घंटे में जो ये गर्म पानी में अच्छे से जो है ये फूल जाएगी, इसका जो पल्प है वो हमें आसानी से निकालने में आसान हो जाएगा, निकालने में दिक्कत नहीं होगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से भिगो करके, डूब गई है हमारी इमली, इतना पानी इसमें डाल दिया है और चार घंटे के लिए रख दिया है। अब मुझे लगभग तीन घंटे हो गए थे, तीन चार घंटे इमली भिगोए हुए। तो अब मैंने इसकी आ, मतलब नेक्स्ट प्रोसेस शुरू किया है, जिसके लिए मैंने आधा गिलास पानी ऐड किया है कढ़ाई में और यहाँ पर ढाई सौ ग्राम ही मैंने गुड़ ऐड किया है, यानी कि ढाई सौ ग्राम इमली है तो ढाई सौ ग्राम ही हम गुड़ ऐड करेंगे। इस गुड़ को अच्छे से इस पानी में हम मेल्ट होने देंगे। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज से पहले आपने इतना आसान तरीका और इतनी टेस्टी चटनी कभी नहीं बनाई होगी। बहुत ही लाजवाब और स्टोर करके आप रख सकते हैं, इतनी बेहतरीन चटनी जो है वो बन करके खट्टी मीठी तैयार होती है। देखिए गुड़ घुल चुका है अच्छे तरीके से, इसको हमने उतार लिया है। कोई ज़्यादा इसको पकाना नहीं है, बस गुड़ मेल्ट हो जाए अच्छे तरीके से पानी में और अच्छे से मिल गया है। तो अभी हम इसको छान लेंगे। इसको छानना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि गुड़ में जो है ना थोड़ी सी इम्प्योरिटी होती है, कुछ कण वगैरह होते हैं वो निकल जाएंगे। देखिए आप देख सकते हैं। अब इसको भी हम साइड रख देंगे। अब मैंने यहाँ पर देखिए ये जो इमली है इसको थोड़ा सा हाथ से मसल दिया था पहले ही, बाकी का मैं इसको फाइनल अभी मसल करके रेडी करूँगी। तो देखिए इसको अच्छे से इसका जो पल्प है वो हम बीज से और रेशे से अलग करेंगे। तो इस तरह अच्छे से हाथ से मसल मसल के इसको रेडी करेंगे। जब ये अच्छे से इसके बीज जो हैं वो निकलने लग जाएंगे, सारा जो इसका पल्प है, जो इसका गूदा है वो अलग हो जाएगा। तभी हम क्या करेंगे, एक बड़ा सा कोई बर्तन लेंगे और उस पर हम छलनी रखेंगे। कोई बड़ी सी छलनी लेना है, छोटी छलनी में ये नहीं छनेगा। और इसको जो है ना अच्छे तरीके से हाथ से दबा दबा करके इसका सारा पल्प हमें छान लेना है। इससे जो है ना हमें आ, मतलब बिल्कुल ही अच्छे तरीके से साफ़ सुथरा सा जो हमारा मिश्रण है चटनी का वो तैयार हो जाएगा। देखिए यहाँ पे बीज और रेसे आ, वो थोड़े मतलब अलग हो चुके हैं। तो अभी हमने जो गुड़ का पानी रखा है रेडी करके, उस गुड़ के सारे पानी को हम इसके ऊपर से डाल देंगे और अच्छे तरीके से मसल के पानी तो छन ही जाएगा गुड़ का, और साथ में इसमें जो पल्प लगा रह गया है, जो गूदा रह गया है, वो भी अच्छे से निकल जाएगा और ये हमारे बीज और रेशे अच्छे तरीके से अलग हो जाएंगे। तो अब हमारा इमली का और गुड़ का पानी भी साथ में मिक्स हो गया है। अभी हम आगे की तैयारी करते हैं। तो जहाँ पर हमने देखिए गैस का गैस चूल्हा ऑन करके बड़ा सा बर्तन रखा है और उसमें हम एक बड़ा चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। सरसों का तेल है ये। अब जैसे ये तेल गर्म हो जाएगा, इसमें हम आधा चम्मच ज़ीरा ऐड कर देंगे और हल्का सा हमारे ज़ीरे का कलर चेंज होते ही हमने जो इमली और गुड़ का को एक जगह मिला करके रेडी किया है, हम उसको अच्छे से डाल देंगे। तो ये हमारी जो chutney है वो फ्राई हो जाएगी। देखिए बिल्कुल पानी की फॉर्म में है अभी हमारी chutney. आपको मैं अभी दिखा देती हूँ उठा करके भी अच्छे तरीके से। देखिए इसमें उबाल आ चुका है और इसमें हम ऐड करेंगे दो चम्मच चीनी और एक चम्मच नमक हम इसमें ऐड करेंगे। इन दोनों चीज़ों को डालने से बहुत ही इसका टेस्ट जो है वो बढ़िया खुल के आता है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर और साथ में ऐड करेंगे दो चम्मच भुना हुआ सौंफ का पाउडर। देखिए इमली जो है ना वो खट्टी होती है, गुड़ मीठा होता है, तो इसको तीखा बनाने के लिए हम इसमें दो चम्मच भर के आ, मतलब लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे तो हमारी जो chutney है वो खट्टी मीठी और तीखी बन करके तैयार होगी, बहुत ही लाजवाब टेस्टी। और देखिए अब मैं इसको दिखा रही हूँ, अभी भी ये काफ़ी पतली थी लेकिन थोड़ी थिक हो चुकी है ये पकते पकते। इसको पकाने में आपको लग जाएंगे लगभग पंद्रह से बीस मिनट। जी हाँ, अगर आपको इसको दो से तीन महीना के लिए स्टोर करके रखना है, यानी कि सर्दियों भर के लिए एक बार ही इसको बना करके रेडी करके रखना है, तो आपको इसको बनाने में टाइम लग जाएगा। अब देखिए ये थोड़ी थिक हो गई है, तो अभी हम जो है इसमें ऐड करेंगे गिरी। ये हैं खरबूजे के, सॉरी तरबूज के बीज ये, और आप इसमें कोई और भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, जैसे किशमिश, कटे हुए बादाम या काजू, अपने हिसाब से कितने भी आप इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। मैं बस यहाँ पर तरबूज के बीज ही ऐड कर रही हूँ, सिर्फ इससे इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। अब देखिए इसको चेक कर लेते हैं एक बार। अगर आपको इसको 10 से 15 दिन रखना है तो इतना आपका इसका जो थिकनेस है वो इतनी होनी चाहिए, यानी कि ये डालें तो ये नीचे खिसक जाए। बस ये आपकी 10 से 15 दिन के लिए बन करके तैयार हो जाएगी। अगर आपको 2 से 3 महीना इसको स्टोर करके रखना है तो आपको इसको और पकाना होगा, इसको जो है आपको और थोड़ा गाढ़ा करना होगा। इससे क्या होगा, इसमें जब पानी का जो मॉइस्चर होता है वो बहुत ही कम क्वांटिटी में रहेगा, तो आप इस तरह से देखिए, यानी कि आप उंगली से इसको टच करो तो जहाँ है वहीं का वहीं रह जाए, इतना गाढ़ा हमको इसको रखना होगा। मैं भी यहाँ पर दो से तीन महीना इसको स्टोर करके रखने वाली हूँ, क्योंकि सर्दियों के मौसम में बार-बार chutney बनाने का झंझट नहीं रहता है और समोसे, कचौड़ी, पकौड़ियाँ वगैरह सभी सर्दियों के मौसम में बनती रहती हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, फाइनली मैंने इसको गैस चूल्हे से उतार लिया है और मैं आपको इसको देखिए एक बड़े से आ, मतलब कटोरे में निकाल के दिखा रही हूँ यहाँ पर बाउल में। देखिए कितनी थिक है ये, यानी कि चम्मच से लिपट रही है। इस तरह का इसको हमको रखना है। अब देखिए इसको लगभग रखे रखे दो घंटे मैंने छोड़ दिया था ठंडा होने के लिए। इसको आप फ्रिज में दो से तीन महीना के लिए किसी एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हैं और जब भी आपको यूज़ करना हो तो आप आधा या एक घंटा पहले निकालिए इसको और ये नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाएगी। उसमें आप थोड़ा सा एक चम्मच, दो चम्मच खट्टी मीठी चटनी में एक चम्मच पानी मिलाइए और ये थोड़ा सा मतलब लूज़ हो जाएगी, आपके खाने के लायक हो जाएगी, तब आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो देखा फ्रेंड्स आपने कितने आसान तरीके से और एक लंबे समय तक हम इस चटनी को बना करके स्टोर कर सकते हैं और ये बहुत ही लाजवाब टेस्टी चटनी हमारी बन करके तैयार हुई है। वीडियो आपको अच्छा लगा हो, रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने फैमिली फ्रेंड्स में और इस रेसिपी को अपने घर पर ज़रूर से ट्राई करिएगा। मैं कहती हूँ बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने के लिए मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ मैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you for watching.